हेलो फ्रेंड्स, अब हम ज्योग्राफी के बारे में पढ़ रहे थे। अभी तक हमने वैलीज़ कवर कर ली, हिल्स कवर कर ली, माउंटेन रेंज कवर कर ली। अब हम आगे बढ़ते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ इंडियन ज्योग्राफी कि भारत को क्या क्या नाम दिए गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं। आर्य आर्य जो थे उन्होंने भारत को दो नामों से पुकारा है, ब्रह्मवर्त और आर्यवर्त। ऋग्वेद में ट्राइब्स या जन कहा गया है भारत को। वायु पुराण में भारत भा, भरत, ये राजा दुष्यंत के पुत्र थे, तो इनको इसीलिए भारत को भरत भी कहा जाता है। भारत। बुद्धिस्ट लिटरेचर में जम्बूद्वीप और ईरान, जिसे गल्फ ऑफ पर्सिया भी कहते हैं, ये लोग भारत को हिंदुस्तान कहते थे। रोम के जो लोग थे और ग्रीक, ये इंडिया कहते थे। अब अगर हम देखें कि भारत के संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया के कितने नाम आते हैं, तो सिर्फ दो ही नाम आते हैं, इंडिया और भारत। ये आर्टिकल वन में लिखा हुआ है, India that is Bharat shall be union of state. तो ये क्वेश्चन आता है कई बार, तो इसको लर्न कर लेना। अब हम स्टार्ट करते हैं कि अगर मेन देखा जाए कि भारत किस तरीके से बना हुआ है, तो सबसे ऊपर अगर नॉर्थ में देखें तो यहाँ पे हिमालयन रेंज है, साउथ में आए तो ये इंडियन ओशन का पार्ट है, और साउथ ईस्ट में देखें तो ये bay of Bengal, south west में अरब सी से घिरा हुआ है। अब स्टार्ट करते हैं, आ, मतलब अगर हम एक अर्थ को, ये पूरी अर्थ ली है हमने और इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। अगर हम लैटिट्यूड्स वाइज इसको डिवाइड करते हैं तो ऊपर का हमारा नदर्न स्फीयर और नीचे वाला सदर्न स्फीयर, और लॉन्गिट्यूड अगर हम देखें तो ये ईस्टर्न और वेस्टर्न में डिवाइड होता है। तो इंडिया की लोकेशन क्या होती है ये देख लेते हैं। ये नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर में आता है। अगर हम सिर्फ ऊपर की बात करेंगे तो नदर्न में, और अगर हम दोनों की बात करेंगे तो यहाँ पे इंडिया सिचुएटेड है। अब ये कौन सी लाइंस में जब हम इसकी बात करेंगे लैटिट्यूड्स की, तो इसका जो वो होगा ये thirty seven degree six north और eight degree four north. Longitude extension की बात करें तो sixty eight degree seven east, ninety seven degree two five east, ये गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक। अब अगर ये हो कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कौन कौन सी कंट्री आती हैं, तो इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, ये सब पहले क्या थे, इंडिया का ही पार्ट थे, ये इंडिया से ही अलग हुए, इसलिए इसे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में काउंट किया जाता है। अब अगर हम जोन की बात करें तो अर्थ में ज़ीरो डिग्री लाइन को क्या बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं। ये पूरी अर्थ को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। तो यहाँ पर जो नॉर्थ में एक साढ़े तेईस डिग्री लाइन होती है उसको हम Tropic of cancer बोलते हैं, और साउथ में साढ़े तेईस डिग्री होती है इसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन बोलते हैं, इसे मकर रेखा बोलते हैं। अब जो हमारा सन है वो इन्हीं तीन लाइंस के बीच में मूव करता है, तो इसीलिए यहाँ से यहाँ तक में सबसे ज़्यादा गर्मी होती है, तो इसको ट्रॉपिकल रीजन बोला जाता है, और इसको साउथ पोल बोलते हैं और इसको नॉर्थ पोल बोलते हैं। सबसे ज़्यादा जो सर, ये हमेशा बर्फ़ से ढके होते हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत कम ही सनरेज पहुँच पाती है।
और ये जो एरिया होता है यहाँ, इसको हम टेम्परेट जोन बोलते हैं, यहाँ पे ज़्यादातर ठंड पड़ती है। तो इस तरीके से हमने इस अर्थ को डिवाइड किया है जोन वाइज। अब इसके बाद स्टार्ट करते हैं Tropic of cancer. ये जो लाइन है ये इंडिया से होकर जाती है, तो इंडिया के कितने स्टेट इसमें आते हैं। सबसे पहले नंबर वाइज भी लर्न कर, पहले तो नंबर लर्न होना चाहिए कि एट स्टेट हैं। अब कौन कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, त्रिपुरा। इसकी एक ट्रिक भी है, गमछा झार मित्र पर। तो ग से गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल और राजस्थान। अब सिटीज़, अभी तक हमने स्टेट में पढ़ लिया, अब सिटी कौन कौन सी होती हैं इसको मतलब सिर्फ लर्न कर सकते हैं, नाम पढ़ सकते हैं। जैसे राजस्थान में डूंगरपुर, बांसवाड़ा, भोपाल, जबलपुर, उज्जैन, ये सब एमपी में पढ़ते हैं, तो इन सिटीज़ से भी Tropic of cancer गुजरती है। रांची झारखंड की कैपिटल है, गुजरात में गांधीनगर कैपिटल है, मिज़ोरम में आइजॉल, कोलकाता, रायपुर, अगरतला। तो ये कुछ सिटीज़ हैं जिनसे Tropic of cancer जाती है। अब हम बात करते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, ये कहाँ पे कितने डिग्री पे लाई करते हैं? ये साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट में। अब इसमें कितने स्टेट आते हैं और ये जो है ये इस तरीके से सीधी लाइन पड़ती है, तो हमें इस तरीके से पढ़ना है कितने स्टेट आते हैं इसमें, पाँच स्टेट। तो इसकी भी ट्रिक है, उमा छत पर पतंग उड़ा के आ, या तो आप इस ट्रिक से लर्न कर सकते हो या फिर डायरेक्ट भी हो सकता है यूपी एमपी एपी छत्तीसगढ़ उड़ीसा। तो यूपी एमपी मतलब उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश आएगा, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश नहीं आएगा क्योंकि ये लॉन्गिट्यूड लाइन है, इसलिए ये इतना हो जाएगा इससे लर्न। छत्तीसगढ़, उड़ीसा। अब इसमें भी देख लेते हैं कि कौन कौन सी सिटीज़ से जाती है। प्रयागराज में एक नैनी जगह है, वहाँ से I S T होके गुजरती है। मिर्ज़ापुर, रीवा, सागर, उज्जैन, ये सब एमपी में पड़ते हैं। होशंगाबाद भी एमपी में, हैदराबाद आंध्र प्रदेश में और लखनऊ यूपी में, भोपाल एमपी में। तो ये कुछ सिटीज़ थी। अब स्टार्ट करते हैं कि इंडिया का कितना एरिया टोटल कवर करता है। तो नॉर्थ टू साउथ, पहले तो ये लेंथ लर्न कर लेनी है कि three two one four kilometre north to south total distance है। और सबसे नॉर्थ का पॉइंट इंदिरा कॉल, साउथ में लैंड का ही हम लर्न कर रहे हैं ये, तो इसलिए कन्याकुमारी, वरना तो इसका इंदिरा पॉइंट सबसे नॉर्थ सदर्न मोस्ट पॉइंट है। और वेस्ट में गौर माता, ये गुजरात में पड़ता है, और ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश में किबुथी। तो इसकी वेस्ट टू ईस्ट टोटल हमारी लेंथ है two nine three three kilometre और टोटल एरिया जो इंडिया का है वो three two eight seven two six three kilometres. इसको इस तरीके से लर्न कर सकते हैं। टोटल लैंड बाउंड्री अगर किलोमीटर्स में देखें तो fifteen thousand two hundred kilometres है और <clears throat> अब अगर हम ये देखें कि वर्ल्ड के अकॉर्डिंग पूरी दुनिया में इंडिया कितना एरिया कवर करता है तो वो परसेंटेज में है two point four three percent. और ये जो क्वेश्चन है ये पीसीएस के प्री में भी आया था लास्ट ईयर, तो इसलिए इसको थोड़ा मतलब लर्न कर लेना। अकॉर्डिंग टू एरिया अगर हम देखें कि इंडिया की कौन सी पोजीशन है वर्ल्ड में, एरिया कितना कवर कर रहा है, ये तो हमने पढ़ लिया कि परसेंटेज में two point four three percent है, तो सेवन्थ पोजीशन पे आता है। अब इससे पहले कौन कौन से देश आते हैं, तो इसकी भी एक ट्रिक है, रकूबाई। आर से Russia, Canada, China, USA, Brazil, Australia, India. और एट्थ नंबर पे भी लर्न कर सकते हैं अर्जेंटीना। पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग जो आती है पोजीशन इंडिया की वो सेकंड है और फर्स्ट पे चाइना है अभी तक। अब इस जनगणना से देखो कौन सी पोजीशन पे आ जाता है, फर्स्ट पे ही आने वाला लग रहा है। तो अभी हमने इतना इंडिया के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लिया है, कल हम लैंड बाउंड्री के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर ये सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.